बिहार में अधिकारियों को अब मिलेगी मंचाही पोस्टिंग, 10,000 लोगों को प्रतिजिन काम करने का प्रयास कर रही है सरकार 10 साल पुराने मामले में पपुयादर की हुई गिरफतारी, बिहार में COVID-19 की मिले इतने प्रभावित मामले अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से बीते दिन नितीश क्याबिनेट की बैठक में 13 एजेंट उपर लगी मुहर मुक्यमंत्री नितीश कुमार के ध्यक्षता में बीते दिन क्याबिनेट बैठक आयोजिन करवाए गया था जहां पर कुल मिलाकर 13 एजेंट उपर मुहर लगा दी गई है जिसके तहत कोरोना काल में नितीश सरकार ने लगभग पौने 3 लाग सिक्षकों के वेतन भुक्तान की मनजूरी दे दी है इसके लावा कोविट टीका करण को लेकर 1000 करोर रुपए जारी कर दी है इसके साथ ही नितीश सरकार ने गाउं गाउं में MBBS डॉक्टरों की तैनाती का फैसला किया है इसके लिए 2580 पत्स्रिट किये जाएंगे सरकार ने गरीबों को मुफ्त अनाज उपलब्ध कराने के लिए 117 करोर की मनजूरी दे दी है सरकार ने गरावीन शेत्रों में अम्बुलेंस की सिवा देने के लिए हर प्रखन में दो-दो अम्बुलेंस की खरेदारी को मनजूरी दे दी है सरकार ने बिहार नगर कल्यान एवं निबंधन संबर्ग नियामवली 2021 बिहार नगरपाली का नगर योजना परेवेकशक संबर्ग नियामवली 2021 बिहार नगरपाली का राजस्वे एवं लेखा संबर्ग नियामवली 2021 बिहार लोग स्वच्चुता एवं अपविष्ट प्रबंधन संबर्ग नियामवली 2021 21 और बिहार नगरपाली का लिपकी नियामवाली 2021 की मंजूरी दे दी है बिहार में COVID-19 के मिले 10,000 से ज्यादा मामले स्वास्तिवभा की तरफ से मिली जानकारी के निसार बिहार में 20 दिन के 54 गंटे में 10,920 मरीजों की पुष्टी हुई है जिसकी बाद आक्टिव मरीजों की संख्या 1,299 पर पहुँच गई है मुझाफरपूर में 452, नालंदा में 289, नवादा में 95, पटना में 702, पुर्णिया में 589, रोहतास में 116, सहरसा में 97, समस्तिपूर में 482, सारन में 355, शेकपुरा में 127, शिवहर में 76, सीतावडी में 103, सिवान में 263, सुपॉल में 266, वैशारी में 493, वेस्ट चमपार के 13,852 मरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं, जिसके बार ठीक होने वाले मरीजों की संख्या 5,7,041 पर पहुँच गई है 32 साल पुराने मामले में पपुयादव की हुई गरफ्तार, लॉकडाउन लंगन मामले के बाद जाप्रमुख पपुयादव को 32 साल पुराने मामले को लेकर बीति दिन गरफ्तार किया गया है, जिसके बाद उन्हें बीति श्राम को मध्यपुरा भेजिया गया मध्यपूरा के कुमार खंड थाना के कांड संख्या 9-89 के तहत अपहरन का वोकाद माधायर किया गया था जिसके तहत कोट ने वारंट जारी किया था ये समन 22 मार्च 2021 में नियायालेद्वारा जारी की गई थी इस मामले में पपू यादव फरार थे उन्होंने कब तक बेल नहीं ली थी इस बीच यहां पपू के समर्थकों ने नितीश कुमार का पुतला दहन किया आम लोगों में भी काफी नाराज की देखने को मिली वहीं मध्यपूरा ले जाते जाते मीडिया से बाच्वीत करते वे पपू यादव ने कहा लालू जी से मैं एक अपील करना चाहता हूँ कि यह समर्थ सेवा करने का है अब भी लोगों को एक साथ एक जुटो कर काम्द करने का है उन्होंने तेजस्टी आदव से अपील करते वे कहा कि वे सड़कों परूत्रे और लोगों की सेवा करें SBI में कलर के पत पर आवेदन के लिए आपके पास है आखरी मौका SBI में कलर के कुल मिलाकर के 5237 पत पर आवेदन की मांगी गई है SBI में Junior Associate J A.P.2 की भरती में अभी आवेदन के लिए एक सब्ता का मौका इस भरती में आवेदन करने के चुक अभरती SBI की वेबसाइट SBI.co.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं इस भरती के लिए SBI ने 27 सप्रेल 2021 को आवेदन प्रक्रिया शुरू की थी और आवेदन की अंतिमतारिक 17 माई 2020 है आपकी जानकारी के लिए आवेदन के लिए भरती 2021 में आवेदन के लिए अभरतीयों को पहले SBI की वेबसाइट पर खुद को रजिस्टर करना होगा बिहार में 4 लाख कोरोना वाक्सीन डोज हो गई बरबाद COVID-19 के बर्थे माहर के भी जहां वैक्सिनेशन की प्रोक्रिया को जोर शोर से बढ़ाने के अपील की जा रही है वहीं बिहार में बड़ी लापर वाही सामने आई है खबरों की माने तो बिहार में 4 लाख डोज वैक्सीन की बरबाद हो गई है के अद्रिया स्वाससेवं 2012 मंगलवार को देश के 10 त्राज़ो में कोरोना वैक्सीन डोज की बरबादी की रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें बताए गया है कोरोना वैक्सीन के 5 दशनलर शोन boss बरबाद हो गया है रिपोर्ट में बताएगा है कि बिहार के आबादी कुल 12,23,4100 है बिहार को 45 वर्ष से उपर के उमरवालों को ठीका करने के लिए कुल 87,825,820 कोरोना वैक्सीन के डोस भेजे गैते इसमें से कुल वैक्सीन के 82,49,474 डोस का खपत हो चुका है 4,55,822 डोस का नुकसान हो गया है स्कूल कॉलेज में ठीका करन शुरू करने के लिए मनोज कुमार ने दिये जरूरी दिशानिर देश बिहार में COVID-19 के लगातार भढ़ रहे मामलों के बीच ठीका करन अभियान को तेजी से किये जाने की तयारी हो रही है स्कूल कॉलेज परिसर को ठीका करन अभियान के लिए इस्तमाल करने की बात कही जा रहे है संबन्ध में राजस्वास्त समीती के कारेपालक नदेशक मनोज कुमार ने पत्र जारी करावशक दुशानिर देश जारी किया है जारी पत्र में कहा गया है कि COVID-19 वेश्विक महमारी से सुरक्षा प्रदान करने के उदेश उसे 18-44 साल आयोवर्ग के सभी लाभार्थियों का सरकारी स्वास्त संस्थानों में नीशुल्क ठीका करन कराय जा रहा है इस आयोवर्ग के लाभार्थियों की अतिधिक संख्या को देखते वे टीका करन सत्रिस्थल को COVID-19 की जाच एवं उप्चार किये जा रहे स्वास्त संस्थान परिसर से अलग रखे जाने का निर्ने डिया गया है टीका करन सेंटर पर नाभार्थियों के वेटिंग रूम, अबलोकन रूम और बैचने के लिए कुरसी, पीने के पानी आदी की परियाप्त मात्रा में उपलब्त तास्व निश्यत की जाएगी दिल्ली से पटना पहुँचा 147 ओक्सिजन कंसंट्रेटर कोरोना की दोशी लहर के कारण बिहार की स्वास्तेववस्था पूरी तरीके से चर्मना गई है इसे बीच बिहार को बीते दिन खुश खबरी मिली है जो इसके तहर बीते दिन की सुबह 147 ओक्सिजन कंसंट्रेटर पटना एरपोर्ट पहुँचा दिये गया है सभी सिक्षकों को वेब पोर्टल पर करना होगा अपने दस्तावेज को सब्मिट बिहार में फर्जी प्रमान पत्र पर बहाली सिक्षक को हताने के लिए सरकार के सभी कदम बर्दमान समय में फेल नजर आ रहे हैं जाज करेगी जाज के बाद फर्जी प्रमानपत्र पाए जाने पर वैसे सिक्षकों पर आक्शन होगा सिक्षविभाग ने सभी DEO को आदेश दिया है कि प्रमानपत्र उपलब्द नहीं कराने वाले सिक्षकों की सूची 17 मई तक दे बिहार में अधिकारियों को अब मिलेगी मन चाही पोस्टिंग सरकार देने की तयारी कर रहे है इसके लिए अधिकारियों को हाला की कुछ पैरामीटर पर अपने आपको साबित करना होगा काम का मुल्यांकन पर मार्जन म्यूटेशन इसके साथ इभूमी स्वामित्य प्रवान पत्र मापी लोग भूमी अतिक्रमन जलने का अतिक्रमन मुक्ती अभियान एवं अभियान बसेरा में CEO की सक्रियता के आधार पर किया गया है आपको बता दे मंत्री के आदेश की बाद विभाग ने सभी पांसो चौती CEO की कामगाच का मुल्यांकन किया है कोरोना के चलते विभाग नक भगवन्द है इसलिए सूची पर विचार करने का प्रस्ताव मंत्री के पास नहीं भेजा गया है वहीं सूची के टॉप 25 CEO के उस संदर अंचलों में तैनाती मिलने की संभावना जोताई गई हाला की खराप काम करने बालों के खिलाफ कारवाई भी हो सकती है आज बिहारी पहचार में हम बात करेंगे चंदरावती देवी की चंदरावती देवी का जन्म 1909 को बिहार के एक जुले में हुआ था एक भारती अभिनेत्री थी जो हिंदी में बंगाली सिनमा के रूप में दिखाई दे चुकी थी वो 1935 के पंथ क्लासिक देवदास में चंदरमुखी के रूप में अपनी भूमिका के लिए जानी जाती है 1929 की मोख फिल्म पियारी में चंदरबती देवी में अपनी फिल्मी डेब्यू भी वो कर चुकी और देब की बोस की संस्कृत क्लासिक मीरा बाई में मीरा की भूमिका के बाद उन्हें स्टार्टम के लिए मना दिया गया अमी रतन प्रांठाकुर्रामकृष्ण रोडन भरा बसंता काहिनी अर काहिनी अगनी भमर अमी सिराज बेगम बिग्यान ओ विधाता छिन पातर नया मित्शिल जीवन जिग्यासा अटार दिन पारे फरियाज जैसी फिल्मों में उन्होंने काम किया है 10,000 लोगों को प्रतितन काम देने का प्रयास कर रही है सरकार COVID-19 के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच भारी संख्या में मजदूरों की वापसी एक बार फिर से विहार में देखने को मिली है वहें इस बार सरकार वापस लोटे मजदूरों को काम देने की पूरी कोशुश कर रही है जिसके तहत ही निर्मान कारे से जुड़े काम में लगभग 10,000 लोगों को काम देने की तैयारी सरकार कर रही है ग्रामेन कारे विभाक के सचिफ पंकच कुमार पाल ने बताया कि राज़ों में करीब 21,000 किलोमीटर सरकों का निर्मान कारे चल रहा है इसमें प्रते दिन 10,000 लोग काम कर सकेंगे महीं पिछले साल कोरोना महमारी के कारण लंबित कामों का नश्पादन करने के लिए 15 रह दिनों का वक्त बढ़ा दिया गया है बकसर के गंगा नदी में मिले शफ पर संग्यान लेने की उठी मांग कोविड-19 के इस माहौल में बुरी सिती बिहार की देखने को मिल रही है वहीं दूसरे तरह बकसर के गंगा नदी में लोगों के शफ मिलने से पूरे लाके में अफरात अफरी का माहौल देखने को मिल रहा है के इंद्रेजल शक्तिवंत्री गजेंद्र सिंग श्रिखावत ने बकसर में शफ मिलने के मामले में ट्वीट कर जाच करने की बात कही है उन्होंने बिहार के सियम नितीश कुमार और उतरप्रदेश के सियम योगी अधितनात को टैग करते वे मामले में संग्यान नेने की बात कही है इसके साथ ही कॉंग्रिस ने था मालिकार जुन खडगे ने भी बकसर मामले में ट्वीट किया है उन्होंने लिखा कि गंगा और यमुना में तेरते शवों के द्रश भयावा है यह देखना दर्दनाक है कि अंतिम संसकार के लिए शव को प्रियजनों को नहीं दिया जा सका विहार के प्रख्यात कार्डियोलोजिस डॉक्टर प्रभाद कुमार हैदराबाद किये गये रेफर देश के जाने माने कार्डियोलोजिस डॉक्टर प्रभाद कुमार पिच्टर कई दिनों से कोरोना से प्रभावित है जुसके बाद उनकी स्थिती अब काफी ज्यादा नाजुक हो गई है जुसके बाद देराथ बहतर एलाज के लिए एर अम्बुलिन से उन्हें वेंटिलेटर युक्त विशेश लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर हैदराबाद ले जाए गया जानकारी के नसार हैदराबाद में डॉक्टरों की टीम दॉक्टर प्रभाद कुमार के फेफरे का ट्रांस्प्लांट करने पर काम कर ली है क्योंकि उनका फेफरा बहुत ज्यादा संक्रमित हो चुका है उन्हें विशेश लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कोरोना से बिहार के दो और कार्डियोरोजिस्ट की धालत नाजुक बनी हुई है पिएमसी एज़ कैंपस में सित इंद्रागांधी फृदरोग संसान में कार्डियोरोजिस्ट रहे डॉक्टर राधा शरन पिछ्रे 15 दिनों से कोरोना की चपेट में है बिहार में आप खुद मीटर रीडिंग कर ऑनलाइन पास सकेंगे अपना बिज्रे बिल अकसर मीटर रीडिंग के लिए बिज्रे वभाग से कोई व्यक्ति आपके घर पर आता है लेकिन अब आप आग निर्भर बनकर खुद अपना बिज्रे बिल निकाल सकते हैं विले जानकारी के नुजार अब भोगता ऑनलाइन अपना मीटर रीडिंग कर उसे बिज्रे की कमपनी को भेज़ कर बिज्रे बिल प्राप्त कर सकेंगे इस वबस्ता के तहर पिछरा बिल बनने के 15 जिन बाद या पिछरा बिल भुगतान करने के अंतिम तारीक के 20 जिन बाद सुविधा एप की माधिम से निर्देश का पालन कर बिज्रे बिल बना सकेंगे साथ ये पहले के तरह उनका भुक्तान ओन्लाइन भी किया जा सकेगा इस अप्लिकेशन में आपको Bill Self Service section पर क्लिक करना होगा Generate Bill के option पर consumer ID लिखना होगा जिसके बाद जाच होने पर सब कुछ ठीक रहने पर आगी गयनोमती मिलेगी हाला कि ध्यान रहे सही विकल पर क्लिक कर मीटर रीडिंग सहीद उसका फोटो खीच कर सब्मेट करना होगा सब कुछ तही रहने पर request number जनरेट हो जाएगा जिससे भविश्य के लिए भी संभाल कर रखना अवश्रक होगा इद को लेकर 14 मई को रहेंगे bank बंद सभी आमनागरिकों को एहमसूशा अगर आपको बैंक से संबन्धित कोई काम है तो आपको हिदायत है कि आप 13 मई से पहले अपने सभी काम को निप्टा ले क्यूंकि 14 मई को ईद पर बैंक बंद रहेंगे औरल इंडिया बैंक ऑफिसर्स असोसियेशन के संयुक्त साचिव डी एन ए त्रिवेदी ने कहा है कि आमतोर पर हर महीने 4 रविवार और 2 शनिवार को अवकाश रहता है इस तरह से हर महीने 6 दिन बैंक बंद रहते हैं इस महीने 2 अतिरिक्त अवकाश और 5 रविवार होने की वज़े से 3 दिन अवकाश बढ़ गया है जाप्रमुख पपुयादव की गिरफतारी को लेकर शुरू हुई राजनीती बीते दिन राजधानी पटना के गांथी मैदान में पपुयादव की गिरफतारी प्रकरन में अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा कि जरंता की सेवा के धर्म होना चाहिए सरकार को जन प्रतनिधी सामाजिक संसान एवं कारेकरता को आम जन की मदद के लिए प्रेरित करना चाहिए जन प्रतनिधी को भी कोरोना गाइडलान का सकती से पालन कटेवे कारि कारिकरना चाहिए ऐसे समय में सेवा में लगे पप्पूयादव को गिरफतार करना और सम्मीदन शील है भारत के इतिहास में आज की तारी कईकारनों से महत्वपूर्ण ein जोधपूर के स्थापना 1429 में आजी के दिन हुई पुरंदर की संधी के तहत चठतरपतीश शृबाजी महराज और अंगजेट से मिलने 1666 में आख आःजी के दिन कहा आज ही के दिन को अंतराश्री नर्स्तिवस के रूप में मनाय जाता है स्वास्तकर्मियों के 50 लाग के बीमा की अबधी बढ़ी 6 महीने आगे केंद्र सरकार ने प्रिधानमंत्री गरीब कल्यान पकेज योजना Insurance for the Health Worker fighting with COVID-19 के तहट स्वास्तकर्मियों को 50 लाग रुपे का बीमा की पॉलिसी 30 मार्श 2020 से 24 मार्श 2021 तक के लिए थी हाला कि केंद्र सरकार के नए आदेश के बाद इसे हाली में बढ़ा कर 24 मार्श 21 से 24 अप्रेल 2021 तक किया गया है वहीं अब बीमा की अबधी 180 दिन के लिए बढ़ा दी गई है भारत की मदद के लिए अब ट्विटर ने आगे बढ़ाया अपना हाथ कोविट 19 के समाहॉल में भारत को लगातार अलग-अलग प्लाटफोर्म से मदद मिल रही है इसी कड़ी में अब इसमें ट्विटर का नाम भी जुड़ गया है माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर ने कोविट 19 में भारत को 15 मिलियन डॉलर यानि की लगभग 110 करोर रुपे डोनेशन देने की बात कही है ट्विटर सी ओई ओओ जैक पेट्रिक डॉट्सी ने इसको लेकर एक ट्वीट भी किया है जैक ने बताया है कि पैसे तीन non-government organization को दिये जाएंगे इसमें Care Aid India और सेवा International USA संसान शामिल है जिसके तहट अब इस फ़न से वाक्सीन गाउं और दूर के शेतर में भी लेने जाने में मदद की जाएगी इस सबी community के लोगों को वैक्सीन देने में भी मदद मिलेगी जुलाई में 3 वंडे और 3 T20 माच खेलेगी तीम इंडिया भारत जल्दी श्रीलंका दौरे पर निकलने वाली है जिसके तहट जुलाई महीने में 3 वंडे और 3 T20 माच खेलने वाली है इस बारे में जानकारी देते वे भारतिक रिकेट बोर्ट के अध्यक्ष सौरब गांगुली ने रविवार को बताया कि भारतिय टीम शिर्श खिलाडियों के बिना जुलाई में सीमित ओवरो की सीरीज के लिए श्रीलंका का दौरा करेगी श्रीलंका में कप्तान विराट कोली, सीमित ओवरो में उपकप्तान रोहित शर्मा इसका हिसा नहीं होंगे क्योंकि वो उस समय इंग्लाइन के खिलाफ 5 माचव की टेस सीरीज की तैयारी कर रहे होंगे गांगुली ने कहा कि हमने जुलाइ के महीने में सीनियर पुरिश टीम के लिए सीमित ओवर की सीरीज की योजरा बनाई है जहां वो श्रीलंका में टीपेंटी, अंतरास्ट्री और एक दिवसी है माच खिलेंगे COVID-19 के बढ़ रहा है मामलों की बीच चमकी बुखार के बढ़ है केसेज वही पीकुवारड में दो बच्चे ES पुष्टी वाले भरती है, जुनका इलाज चल रहा है चमकी बुखार के लक्षन वाला एक बच्चा सस्पेक्टिड भरती है COVID-19 के बढ़ते माहौल के भी स्वासमंत्राले ने जारी की नई गाइडलाइन COVID-19 के लगातार बढ़ रहे माहौल के भी स्वासमंत्राले ने बीते दिन नई गाइडलाइन जारी कर दी है जिसके 3 स्वासमंत्राले ने यह सपष्ट किया है कि एक से दूसरे राजु के लिए कोरोना की RT-PCR टेस्ट की जरूरत नहीं है स्वासमंत्राले की तरफ से यह भी का गया है कोरोना के मामले 18 राजु और केंदरिसाशवरी प्रदेशों में घटे हैं वही तेरा राज्यों में एक लाग से अधिक कोरोना के आक्टिव केस है। टीका करन को लेकर कमिश्र ने दिये कई बिंदूओ पर निर्देश भी ते दिन कमिश्र संजे कुमार अगरवाल ने प्रमंडल के सबी जुलाधिकारी के साथ कोबिड-19 संक्रमन की रोक थाम एवं बचा वेतू वीडियो कांफरेंसिंग के माधिम से बैठक की जहां उन्हों ने ज़रूरी दिशा निर्देश दिये बैठक में ठीका करन टेस्टिंग कोबिड अस्पतालों में एलाज की वस्ता नीजी अस्पताल नीजी आम्बूरंस के लिए निर्दारी सरकारी दर्का अनुपालन लॉकडान का अनुपालन सहित कई अन्य बिंदूओ की समीश्वा जलावार सभी जलादिकारियों से की के इसके साथ ही वैठक में सभी जलादिकारियों को कोबिड अस्पताल का नियमत निरिक्षन निगरानी एवं अनुश्रवन करने का अनिर्देश्ट किया गया बिहार के गुर्मी चौधरी ने नागपूर में खोला कोबिड नाइटीन का अस्थाई अस्पताल कोबिड नाइटीन के समाहौल में टीवी और बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री से लगातार कई मदद हाथ सामने आए हैं बिहार से निकले अभिनेता गुर्मी चौधरी ने भी कोबिड नाइटीन के समाहौल में मदद का हाथ आगे पड़ा है जिसके तहत अभिनेता ने नागपूर में अस्थाई रूप से कोबिड नाइटीन अस्पताल शुरू किया है अस्पताल के तस्वीरे पोस्ट करते वे उन्हों ने लिखा है कि हमें ऐसे और भी केंद्र की जरूरत है अभिनेता ने लिखा कि मैं डॉक्टर सयाद वजाहतली और टीम के सयोग से नागपूर में एक समर्पित मेक्शिफ्ट कोबिड केर अस्पताल के शुभारम की घोश सब्सक्राइब बात करें तो सोने का भाव 11 मही को 22 क्यारट के रिए प्रति के लिख चाहली से जार नौह सद रूपई था इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति केलों 71,600 रुपे था इसके साथ ही राज़ारी पत्ता में पेट्रोल की कीमत 92.53 रुपे प्रती लीटर वहीं डीजल 85.3 रुपे प्रती लीटर था कल हमारे दुवारा पूछे कैसे सवाल का जुवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था के लाप बहुत बहुत है निवाद आप में से जी न्यूजर का कमेंट हमें अच्छो़ रगाहे हैं उनके नाम है इंद्र देव प्रसाथ रवंदर पासवान अस्लम राज गुंगुन कुमार अमेत तिवारी सतीश मिष्रा रोशन कुमार कुमार राजू बलंदर कुमार श्र राज़ुका सवाल को जिस प्रकार है आपके अनुसार COVID-19 के रोक था में बिहार सरकार की तरफ से किये जार है प्रयासों से आप संतुष्ट है या नहीं अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटेट रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक उन दोवारा ना भूलें धन्यवार